राम राम भाई, कैसे हो सब? merchant navy में दसवीं के बेस पे अगर जाना चाहते हो तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। फिलहाल फॉर्म्स निकले हुए हैं नुसी मैरीटाइम एकेडमी के। GP RATING की बात करें तो अपने देश में जो सबसे बढ़िया कॉलेजेस हैं उनमें नाम आता है नुसी मैरीटाइम एकेडमी का, और इनकी फीस उन बढ़िया कॉलेजेस में सबसे कम फीस इनकी है। डेढ़ लाख रुपए इनकी फीस है और कुछ सत्रह अठारह हजार रुपए और लिए जाते हैं बुक्स और यूनिफॉर्म के। यानी एक सत्तर से कम कम में आप लोगों को यहाँ पे GP RATING का कोर्स करने को मिलता है। और इनकी प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स की बात करें तो काफी बढ़िया है। यानी अगर आपने यहाँ से अगर GP RATING का कोर्स कर लिया तो अच्छे चांसेस हो जाएंगे कि आप किसी अच्छी कंपनी में अपना merchant navy का कैरियर स्टार्ट कर सकते हो। ठीक है, सबसे पहले आप लोगों को इनकी वेबसाइट पे जाना है, nusi academy dot E D U dot in. जैसे इनकी वेबसाइट पे जाओगे इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको डाउनलोड्स में जाना है और डाउनलोड में जाके क्लिक करना है जीपी एप्लीकेशन फॉर्म पे। तो जैसे ही जीपी एप्लीकेशन फॉर्म पे आप क्लिक करोगे इनका फॉर्म जो है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और इनका फॉर्म कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। ठीक है, तो कुछ एक बातें हैं जो फॉर्म भरते हुए हम लोगों को ध्यान रखनी है, वो हम इस वीडियो में यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। क्योंकि देखो कई बार ऐसा होता है अगर आपने फॉर्म गलत भर दिया तो आपको एग्जाम के लिए कॉल ही नहीं आती, तो फॉर्म का सही भरना बहुत जरूरी है। सबसे पहले आप इसको डाउनलोड करके एक बार तसल्ली से आसानी से पढ़ लेना। मैं मोटी मोटी बातें बता देता हूँ यहाँ पे क्या है भाई। सबसे पहली चीज ये जुलाई बैच के लिए है, यानी कि एक जुलाई के आसपास इनकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पे सबसे पहले शिप्स के बारे में कुछ कुछ बताया हुआ है भाई। फॉर्म भरने की जो आखिरी डेट है वो है उनतीस फरवरी 2024। ठीक है, आपके पास अभी आराम से एक महीने से ज्यादा का टाइम है, तो उनतीस फेब से पहले पहले इनके पास फॉर्म पहुंच जाना चाहिए आपका ऑफलाइन मोड में। ठीक है, अब क्या कुछ चीजें यहाँ पे, सबसे पहले शिप्स के बारे में बताया गया है। ठीक है, cargo ships, dry cargo, LPG, LNG, cruise liner, बस अभी यहाँ पे सिर्फ शिप्स के बारे में है। इसके बाद यहाँ पे बात आती है एलिजिबिलिटी की। जैसा आपको पता है अगर आप सिर्फ दसवीं पास हो तो आप इनका फॉर्म भर सकते हो। दसवीं में आपके 40% मार्क्स होने चाहिए और इंग्लिश में जो है दसवीं या फिर बारहवीं किसी भी एक में आपके 40% मार्क्स हो। ठीक है, अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो और बेनिफिट मिल जाएगा। ठीक है, आईटीआई वाले बच्चे भी इसको फिल कर सकते हैं। एज की बात करें तो 18 से 25, हाइट की बात करें तो भाई 158 सेंटीमीटर है यहाँ पे, और बीएमआई आपका 20 से 30 के बीच में होना चाहिए। ठीक है, बीएमआई क्या है इसके ऊपर भी बात कर लेंगे आगे। भाई छह महीने का ये रेजिडेंशियल कोर्स है और सबसे बड़ी चीज यहाँ पे आपके पास पासपोर्ट होना जरूरी है। जिस टाइम पे आप फॉर्म फिल कर रहे हो, फॉर्म फिल करते हुए आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए। अगर पासपोर्ट नहीं है तो आप इनका फॉर्म नहीं भर सकते। ये एक सबसे एक यूनिक चीज है। कुछ एक बातें हैं जो नुसी मैरीटाइम एकेडमी पे पहले ही मांग लेता है कि भाई पासपोर्ट आपके पास होना चाहिए और पासपोर्ट में सरनेम भी होना चाहिए। स्टिल अगर किसी का पासपोर्ट नहीं है और merchant navy में जाना चाहता है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप जल्दी से पासपोर्ट बनवा लो। हर छह छह महीने में इनका फॉर्म निकलते रहते हैं, आप नेक्स्ट टाइम इनका फॉर्म भर सकते हो। और इसके अलावा जैसे आपको पता है t s rahaman के फॉर्म्स निकलते हैं। t s rahaman भाई फॉर्म भरने के टाइम पे अगर पासपोर्ट नहीं है तो काम चल जाता है। ठीक है, तो उनके जब भी फॉर्म निकले तो उस टाइम पे अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो चल जाएगा, फॉर्म भर सकते हो, लेकिन पासपोर्ट अप्लाई कर देना साथ में। ठीक है, इसके बाद भाई वेन्यू फॉर इंटरव्यू और टेस्ट, भाई या तो मुंबई या फिर गोवा में जो है आपका इंटरव्यू और जो रिटन टेस्ट है वो होगा, ठीक है। Applicants will be assessed on their ability. देखो भाई क्या कुछ आएगा इनके पास, इंग्लिश, कुछ ओरल क्वेश्चंस होंगे, मैथ, साइंस और जीके, ठीक है। देखो दसवीं बेस का है तो दसवीं के लेवल की ही बातें यहाँ पे आपसे पूछी जाएंगी एग्जाम के अंदर। स्टिल अगर किसी को study material चाहिए पढ़ाई करने के लिए तो उसका लिंक आप लोगों को इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे आप क्लिक करके study material ले सकते हो। जैसे ही आप study material लोगे सेम टाइम पे आपको ईमेल आ जाता है और वहां पे ईमेल में आप उस कंटेंट को डाउनलोड करके फिर पढ़ सकते हो, ठीक है। इसके बाद भाई यहाँ पे क्या कुछ लिखा गया है, जो बच्चे शॉर्टलिस्ट होंगे उन्हीं को कॉल किया जाएगा ईमेल के द्वारा, ठीक है। आपको मेल आ जाएगा इंटरव्यू के लिए या फिर टेस्ट के लिए, और सब बच्चों को नहीं जाता, कई बच्चे फॉर्म गलत भर देते हैं तो उन्हें मेल नहीं जाता है। तो फॉर्म भरते हुए आप लोगों को एकदम ध्यान रखना है कि आप कोई गलती ना करो, ठीक है। भाई सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस है यहाँ पे, भाई मोटी मोटी बातें बताई गई हैं कि आपको क्या कुछ चीजें यहाँ पे जो छह महीने का आपका रेजिडेंशियल कोर्स होगा उसमें सिखाई जाएंगी, ठीक है। कोई छुट्टी वुट्टी नहीं मिलेगी छह महीने तक, आपको छह महीने वहीं पे रहना है, ठीक है। फिर ये कुछ जनरल सी बातें हैं, आप पढ़ लेना, कोई बड़ी बात नहीं है। भाई आईटीआई कौन कौन से ट्रेड से यहाँ पे अलाउड है वो सब बातें लिखी गई हैं, ठीक है। इसके बाद बीएमआई की बात करें तो भाई बीएमआई आपके 20 से 30 के बीच होनी चाहिए। 20 से 30, भाई बीएमआई होता क्या है, बीएमआई का आपको यहाँ पे कहीं ना कहीं लिखा मिल जाएगा कि आपकी जो हाइट है मीटर्स में, सबसे पहले आपका वेट केजी में डिवाइडेड बाई आपकी हाइट इनटू आपकी हाइट मीटर्स में, ये जो आंसर आएगा ये 20 और 30 के बीच में आना चाहिए, ठीक है। जो नॉर्मली I जाता है लोगों का, अनलेस आप बहुत ज्यादा पतले या बहुत ज्यादा मोटे ना हो, ठीक है। अब भाई इनका जो फॉर्म आपको इस एड्रेस पे भेजना है, NUSI oblique ITF trust for Indian seafarers, ये आपका मुंबई का एड्रेस है। फॉर्म भर के स्पीड पोस्ट से आपको यहाँ भेजना है और ये उनतीस तारीख से पहले पहले पहुंच जाना चाहिए, ठीक है, उनतीस फरवरी से पहले। और फॉर्म भरना एकदम फ्री है, फॉर्म के साथ में आपको कोई ड्राफ्ट नहीं भेजना, ठीक है। साफ साफ यहाँ पे लिखा है do not send any draft with application form. इसके बाद नॉर्मल सी बातें, interview test will be around mid of April के अंदर आपसे ये सब चीजें कम्युनिकेट की जाएंगी, यानी मिड ऑफ अप्रैल में होगा तो उससे पहले करीब एक कम से कम एक हफ्ते पहले आप लोगों को ईमेल आ जाएगा, यानी कि मार्च के लास्ट में या फिर अप्रैल के बिल्कुल स्टार्टिंग में आप कह सकते हो, ठीक है। इंटरव्यू या फिर टेस्ट जो भी होंगे वो इंग्लिश लैंग्वेज में ही होंगे, हिंदी में नहीं होंगे, ठीक है। इसके बाद अब आ जाओ भाई, आपको दो डॉक्टर्स से, एक आपके आई सर्जन और एक दूसरे जो बीएमआई, बीएमआई देखो ये लिखा हुआ है यहाँ पे, weight in kilogram divided by height in metres into height in metres, इसका जो आंसर आएगा वो 20 से 30 के बीच आपका आना चाहिए, ठीक है। अगर आप नॉर्मल हो, कोई बहुत ज्यादा वेट नहीं है आप में या फिर बहुत ज्यादा पतले नहीं हो, तो फिर आपका ये आंसर 20 से 30 के बीच आसानी से आ जाएगा, ठीक है। एक आई सर्जन को आप जा, के पास जाओगे, आई सर्जन इस फॉर्मेट में आप आई सर्जन को ही दिखा देना, जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो अपने आप इस फॉर्मेट में जो है आपके लेफ्ट आई, राइट आई और बोथ आईज का ये टेबुलर फॉर्म के अंदर डाटा भर के आपको दे देंगे, ठीक है। और सेकंड जो है ये जनरल फिजिशियन, जनरल फिजिशियन आपका बीएमआई कैलकुलेट करके आपको दे देंगे। तो ये दो भाई, ऊपर वाला आई सर्जन के पास और ये नीचे वाला ये जनरल फिजिशियन, इनसे आपको साइन करके लेके जाने हो, मतलब साइन करके फॉर्म के साथ में भेजना है, ठीक है। फिर कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखी गई हैं, वही मोटी मोटी बातें हैं कि भाई किसी अच्छे कलर प्रिंटर पे जो है आपको प्रिंट लेना है, किसका, print brochure and form total 11 pages on laser colour printer, pages 9 10 11 on separate sheets, page 1 to 8 can be back to back. यानी ये जो 11 पन्ने हैं इनमें से नौवां, दसवां और ग्यारहवां, ये तीन पन्ने अलग अलग पेज पे करोगे, यानी आगे पीछे नहीं होने चाहिए। एक से लेके आठ तक आप आगे पीछे कर सकते हो प्रिंट, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नॉर्मल सी बातें हैं, एक बार पढ़ लेना, कोई ऐसे बहुत ज्यादा हाईफाई चीज इन्होंने डिमांड नहीं कर रखी भाई, कुछ भी आप गलत करोगे तो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, वो चीज यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। और ये है आपका फॉर्म, ठीक है। फॉर्म भरना बड़ा ही आसान है, आपको एक बढ़िया से मतलब ए फोर साइज पेपर पे लेजर प्रिंटर से प्रिंट निकाल के बड़ी सुंदर सी राइटिंग में जो आप लोगों को ये भरना है, ठीक है। कैपिटल लेटर्स के अंदर भरना है। Use a black ball point pen at all places, ठीक है। बॉल पेन से भरना है, ब्लैक कलर का हो भर देना। आप ही का डाटा है, आपके इंग्लिश में कितने थे, मैथ्स में कितने थे, साइंस में कितने थे, सब कुछ आप ही के बारे में पूछा गया, आपके स्कूल के बारे में, date of birth, father's name, ये वो सब, ठीक है। इंडोस नंबर, सीडीसी नंबर, ये तो अभी किसी के पास होंगे नहीं, तो इनको आप खाली छोड़ देना। इंडोस नंबर जो है ये नॉर्मली जिस टाइम पे आपका कोर्स स्टार्ट हो जाएगा उस टाइम पे आपका इंस्टीट्यूट ही जो है एक इंडोस नंबर अलॉट करवा के आपको देता है, जो कि आपके सीडीसी के अंदर भी रिफ्लेक्ट होता है, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं, देख लेना, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, बड़ा आसान सा फॉर्म है, ठीक है। पेज नंबर नाइन, टेन और ये हो गया आपका इलेवन। फीस यहाँ पे इन्होंने लिखी है डेढ़ लाख रुपए फीस है। इसके अलावा सत्रह हजार यूनिफॉर्म और लेनिन के, और क्वेश्चन मनी जो दो हजार रुपए कैश में देने हैं at the time of joining, ठीक है। तो चलो भाई, मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, बढ़िया से अपना प्रिंट लो, इसका तैयारी करो और ट्राई करो। अगर दसवीं के बेस पे merchant navy में जाना ही है तो ये जो दो तीन मैंने कॉलेजेस बताए, एक तो नुसी, यहाँ से ट्राई करो, यहाँ से बात नहीं बनती तो आप t s rahaman से ट्राई करो, वहां से नहीं बनती तो द ग्रेट ईस्टर्न से, फिर सेवन आइलैंड से, यहाँ से ट्राई करो। क्योंकि ग्रेट ईस्टर्न और सेवन आइलैंड्स की फीस तो ज्यादा है, लेकिन एटलीस्ट उनके अपने खुद के शिप्स हैं। आप एक बार तो ज्यादा फीस पे कर दोगे, लेकिन ये आपको तसल्ली रहेगी हंड्रेड परसेंट कि ये कोर्स करने के बाद आपको जहाज पे नौकरी तो कम से कम ये छह महीने के लिए तो मिलेगी। और एक बार आपका अगर मीटर स्टार्ट हो जाता है, एक बार आप छह महीने सेल कर लेते हो तो दोबारा सेल करने में उतनी दिक्कत नहीं आती जितनी आपको पहली बार शिप पे जाने में जो, जो दिक्कतें आती हैं, ठीक है। तो चलिए गाइस, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में रखते हैं इतना ही। Tata, take care, bye bye.